नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आज का लव टिप, आपके साथ मैं हूं आपका लव फ्रेंड SANTOSH SANTOSHI। दिनांक कितने का? 16 जनवरी का लव टिप। अगर आप 16 जनवरी को किसी भी कारण से अपने प्रेम जीवन में नीरसता पाते हैं, उसमें जैसे रस ही नहीं है, तो बिना विश्वास के भी अगर आप यह प्रयोग करते हैं तो आपको लाभ होगा। कुछ लोग कहते हैं कि इसका लाभ नहीं मिलता। देखिए, एक चीज़ बताता हूं मैं, दवा का लाभ क्या मुर्दा को मिलेगा? एक सीधा सा प्रश्न हम करते हैं। हमारा, हमारे उपाय से अगर लाभ नहीं मिलता है तो उसका एक प्रश्न में उत्तर मिल जाएगा कि क्या मुर्दे को, जो मर गया है, लाश है, उसको आप दवा दे करके कुछ ठीक करेंगे, कुछ ठीक कर सकते हैं क्या? जान जरूरी है, उसमें प्राण रहे, वो जिंदा रहे, तब दवा काम कर सकती है। फिर भी भोग आता है, फिर भी भोग आता है। खुद देखिए कि कोई व्यक्ति एक खुराक में कैसे ठीक हो जाता है और किसी को वही दवा 20 बार खाना पड़ता है। क्यों? लॉजिक दो ना, एक के, एक के खुराक में सब कहानी ठीक हो जाते। तो भाई, हमारा उपाय जिसे हम प्रयोग कहते हैं, ये फायदा तब करेगा जब कुंडली में योग होगा। अब किसी के जीवन में प्यार है ही नहीं, पंचम भाव नीच का हो, पंचम भाव के स्वामी के साथ राहु हो, पंचम भाव में, अ, नीच का बृहस्पति बैठ जाए, पंचम भाव के स्वामी के साथ छठे आठवें का स्वामी बैठ जाए, तो क्या खाक प्यार मिलेगा? अरे हमारे उपाय क्या तुम पूरे ब्रह्मांड का उपाय कर डालो, ससुरा कुछ नहीं होने वाला है। तो समझो, क्रिटिसाइज करने से पहले समझो कि आलोचना सही दिशा में है कि नहीं। अरे आपका उपाय असर नहीं करता। अच्छा, तो सबको काहे नहीं करता असर? सबको असर ना करे, तुम्हें नहीं करता, तुम ये बोलो ना तो ठीक है, करेगा भी नहीं। कोई पूछता है कि उपाय कब तक करें, मैं कहता हूं जब तक फायदा ना हो। दवा कब तक खाएं, जब तक ठीक ना हो जाओ, सिंपल। तो मेडिकल और ज्योतिष मतलब एकदम सिमिलर है, वैसे ही देखिएगा। एनीवेज, आज का लव टिप, 11 चुटकी गेहूं का आटा, 3 चुटकी नमक मिक्स करिए, उल्टी, अ, सीधी हथेली पर रखिए दाहिने हाथ पर, और आंख बंद करके 3 टाइम्स उनका नाम लेना है मन में, पति का या पत्नी का, प्रेमी का या प्रेमिका का, और इस सामग्री को ले जा करके किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। बस सूर्योदय के बाद जितनी जल्दी करेंगे उपाय उतना अच्छा है। बात कर लेते हैं अब आज की तीन लकी राशियों की। नंबर तीन पर आज की राशि है सिंह राशि, भाग्यशाली हैं आज। दो नंबर पे कर्क राशि, क्या बात है, सिंह कर्क बधाई। और एक नंबर पे आज की राशि है वृश्चिक राशि, बम बम। सिंह, कर्क, वृश्चिक, वृश्चिक is the top today. तीन सावधान होने वाली राशियों में नंबर एक पर वृषभ राशि, नंबर दो पर कन्या राशि, नंबर तीन पर धनु राशि। आप तीनों को आज सावधान रहने की आवश्यकता है। कुछ समस्याएं और दिक्कतें आपके लिए बढ़ सकती हैं, तो आप जितना हो सके खुद को संभालिएगा। Thank you so much आपके इस प्यार के लिए, अनुमति चाहेंगे। और हमारा एक और चैनल है ज्योतिष जरा हटके, उसमें ज्योतिष से संबंधित कुछ अच्छी जानकारियाँ पढ़ने लगी हैं, तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे।